नमस्कार आप दिख रहा है आज तक मैं हूँ आपके साथ नव्जोत रंधावा बड़ी खबर सबसे पहले बता दे आज ड्राय रन चल रहा है कोरोना वाक्सिन को लेकर के से आगे वाक्सिनिशन की शुर्मात होगी लेकिन इस बीच केंद्रे स्वास्तेमंद्री डॉक्रा हर अरश्वर्दन ने एक बड़ा बयान दिया है उन्हें काया कि पूरे देश में कोरोना वाक्सिन मुफ्त में दी जाएगी यानि ये ठीका मुफ्त में लोगों को मिलेगा ये बड़ी बात है कोरोना वाक्सिन पर स्वास्तेमंद्री का ये बड़ा एलान है जी टीबी जहां पर ड्रायरन चल रहा है दिल्ली नहीं उन्होंने कहा कि पूरे देश में मुफ्त में कोरोना वाक्सिन दी जाएगी कि अधिन जो है वो फ्री होगी लोगों के लिए यह उन्हें कीमत देनी पड़ी है दिल्ली में नी सारे देश में थी जाएग दिल्ली में नी सारे देश में थी जाएग एक ये खुश्खबरी की मुफ्त में मिलेगी वाक्सिन और अब वो खुश्खबरी भी आ गई है जिसका सब को इंतिजार था देखिए हमारी खास पेशकुर्श नमस्कार मैं हूँ श्पेता सिंग और आप देख रहे हैं आज तक नए साल की पहली तारीख और पहली तारीख को ही सबसे बड़ी खुश्खबरी हिंदुस्तान में सबको मिल गई है खुश्खबरी ये कि आपार इस्तेमाल की इजाज़त कोरोना की पहली वैक्सीन को भारत में मिल गई है दरसल 30 जनवरी वो तारीख थी जब पहली बार एक व्यक्ती संक्रमित हुआ था यानि हिंदुस्तान का पहला पेशिंट उसके बाद 10 मार्च जब पहली बार एक कोरो हमारी से लेकिन आज की तारीख में पूरा हिंदुस्तान उस लड़ाई को लड़ने के लिए तयार है जब कोरोना को हम सब मिल कर शिकस्त देंगे लेकिन आपके लिए ये जान लेना बहुत जरूरी है कि इस वैक्सीन के आने के बाद अब आपकी जिन्दगी में क्या-क्या बदलने वाला है क्या-क्या होने वाला है कैसे आपको मिल सकती है ये वैक्सीन अगले एक घंटे में ये सारी चीज़ है आपके साथ 27 दिसंबर 2019 वो तारीख जब विश्व को चीन के भीतर कोरोना के पहले किसका पता चला करीब एक महीने बाद 30 जनवरी 2020 जब भारत में कोरोना का पहला केस सामने आया और फिर देश में कोरोना ने अपनों से दूर करने का वो अंतहीन दुखत सिलसिला शुरू किया जहां आखिरी बार अंतिम दर्शन करने का मौका तक परिवारों को नहीं मिल पाया देश के हर हिस्से से कलेजा चीर देने वालीन घबरों पर लगाम गब लगेगी ये सोचते हुए हर नागरिक इंतजार करता मिला उस वैक्सीन का जिससे जुड़ी सबसे बड़ी खबर अब सामने आ गई है मेरे हाथ में है वो वैक्सीन जिसका इस वक्त पूरा देश इंतजार कर रहा है एक जनवरी की सुबा जब हिंदूस्तान का हर नागरिक अपने अपने धर्म के मताबिक पूजा करके ये प्रार्थना दूआ कर रहा था कि जल्द से जल्द कोरोना के संक्रमन से बचाने वाली शील्ड यानि कोरोना रक्षक वैक्सीन मिले तब साल के पहले दिन की दोपहर ये खबर आई कि भारत में कोवी शील्ड वैक्सीन के आपात इस्तेमाल की इजाज़त मिल गई ओक्सफोर्ड एस्ट्रजेनिका की कोवी शील्ड वैक्सीन भारत में सिरम इंसिट्यूट ऑफ इंडिया तयार कर रहा है ये तो बहुत महत्वपूर्ण दिन है हमारे कंट्री के लिए क्योंकि ये जो वैक्सीन जिसकी ट्राइज चल रही थी फेस्ट्री ट्राइज भी चल रही थी और यूके ने इसको अप्रूव ही किया हाल में तो इसका ये मतलब है कि अब हमारे क्योंकि अगर जो आप सारी वैक्सीन जो अभी तैयार है जिनको अप्रूवल मिल रहा है उन में से ये एस्टर जैनिका की जो सिरम इंस्टिटूट इंडिया में बना रहा है उसकी टेंपरिचर स्टॉरेज जो है वो दो से आट डिग्र इसका मतलब फ्रिज में रख सकते हैं और इसकी कॉस्ट भी कम है और इसकी प्रोड़क्शन कपैसिटी भी इतनी है कि हमारे को उपलब्ध हो जाएंगे इनफ डोजिस क्योंकि हिंदूस्तान में तो एक पूरा सॉक रोड के करीब चाहिए होंगे डोजिस तो इसलिए ये अधिगी को सुरक्षा की शील्ड देने वाली है उस वैक्सीन के निर्माता सीरम इंसिट्यूट तक आज तक पहुचा अधिन प्रोग्राइम को लांच और रोल आउट करने तो तक यू राहूल तो ये प्रोड़क्त हम आठ नौ महिने से हमारी पूरी सीरम की टीम और साइंटिस्स और सब लोग भूत एफ़र्ट और काम के बाद अभी ये फाइनल टाइम आया है ये लांच के लिए तो सब त गोल्ड रूम में जाके देख सकते हैं कि इतना सारा स्टॉक हमने बनाया है कि पूरी देश के लिए जितना भी वैक्सीन चाहिए हम तयार है तो अभी ये लास्ट पाइनल मोमेंट तक हम आ चुके हैं सीरम इंसिट्यूट आफ इंडिया की कोविशील्ड भारत बायोटेक की कोवैक्सीन और फाइजर ने देश में आपात कालिन इस्तमाल की मंजूरी के लिए ड्रग्स कंचोलर जनरल आफ इंडिया के सामने आवेदन किया था एक्सपर्ट पैनल ने इसके बाद कोविशील्ड वैक्सीन को भारत में इजाज़त दी है दावा की कोविशील्ड की 5 करोन से ज्यादा डोज तैयार हो चुकी है जिससे धाई करोन लोगों को कोरोना से बचाने वाली वैक्सीन लगाई जा सकती है और जो ठीका कोरोना के ख खिलाव लक्षमण रेखा बनने जा रहा है उसे तैयार करने में कितनी महनत हुई इसे आज तक ने सीरम इंसिट्यूट के प्रमुख अदार पुनावाला से पूछा करोडोजीज हमारे वरांस में रेडी करने तो यह सब जल से जल छै म connectivity में करने जो नॉर्मली तीन या चार साल हम लगाते हैं और रिस्क भी बाद में लेते हैं, हमें ये रिस्क पहले लेना पड़ा, मार्च और इप्रिल में, और ये प्रोसेस तब शुरू की थी, फेस थी होने के पहले, और वो टाइम पे वो वक्त पे हमें पता भी नहीं था कि ये वैक्सी की शीशियां देख रहे हैं, जिनसे एक शीशी से दावा है, तस डोस दी जा सकती है, जिसे एक बार खुलने के बाद, चार से पांच घंटे के बीतर इस्तेमाल किया जा सकता है, अगर एक डॉक्टर के पास वैक्सीम की एक शीशी पहुंची, तो उसमें दस डोस जो आप देख सकते हैं, सब वाइल को अलग-अलग तरीके से एक्जैमन करते हैं कि कुछ अंदर तो ना हो, पार्टिकल, दूर, कुछ भी हो सकता है, तो यहां रिजेक्टेड आता है, यहां एक्सेप्टेड आता है, जो रिजेक्टेड है वो कचरे में हम फेकते हैं, इसके बाद लेबलिंग होगा, और फिर बॉक्सेज में पैक होगा, उसके साथ वो ड्राइ आइस होगा कि फोल्ड चेन में में नेंटेन कर सकते हैं, और फिर रिजेजेड ट्रक्स में, एसी के ट्रक्स में, पूरी देश में जाएगा, और गवर्मेंट के कोल डूम में भारत में प्रात्रमिक्ता पर 30 करोण लोगों को टीका दिया जाना है, यानि करीब 60 करोण डोज, ऐसे में सीरम इंसित्यूट के मुताबिक इतने बड़े पैमाने पर पहले से टीका के निर्माण की तैयारियां करके रखी गई हैं, लेकिन किस-किस को पहले टीका लगेगा, वैक्सीन कैसे जनता तक पहुचेगी, इसकी पूरी प्रक्रिया कुछी देर में हम आपको बताने वाले हैं, देश में जैसे ही कोरोणा की पहली वैक्सीन को अब मन्जूरी मिली, उससे पहले से वैक्सीन लगाने की तैयारियों को शुरू किया जा चुका है, ड्राइडन क कुछ राज्यों में हुआ, पूरे देश में एक साथ हुने जा रहा है, ऐसा क्यों हो रहा है, यह जानना भी आपके लिए जरूरी है, लेकिन उससे पहले, आज आप अभी देखिए, कैसे आपको बचाने वाली वैक्सीन को तैयार किया जा रहा है, सीधे भारत में वैक्सी की जनमस्थली, यानि सीरम इंस्ट्यूट की लैप से, यहां पर आपके जो प्रोफेशनल्स हैं, वो क्या कर रहे हैं, तो अभी यह साइन्टिस्स है, यह फिलिंग लाइन मॉनिटर कर रहे हैं, यह लाइन पे 5,000 डोज कोविट वैक्सीन के हर मिनिट में फिल होते हैं, और यह ग्लास वाइल में जाते हैं, जहां आपने स्क्रीनिग देखा था और लेबलिंग देखा था, तो यह फिलिंग पार्ट है, जो वैक्सीन फिल होती है, और उसके बाद स्क्रीनिंग और टेस्टिंग होता हैं, वैक्सीन के फिलिंग एरिया में भी हम पहुँचे, पहले तैयार हुए सुरक्षा के मानकों के आधार पर यहां तक आपके लिए पहुचने की एक बहुत खास वजा है वो कारण है कोरोना से तो बच गये वैक्सीन से तो खत्रा नहीं होगा क्योंकि देश में काफी लोगों के मन में ये सवाल वाइरस की तरह जिंदा है कि जब दूसर पंदरा साल का आरेंडी होता है ट्रायल होते हैं यह तो साल भर के अंदर वाइरस आया लोगों ने उसको डिकोड किया जिनोम को और फिर वैक्सीन भी बना दी अब रोल आउट भी हो रहा है यह जो जल्दबादी में काम हुआ है वो कितना से यह जो वैक्सीन हम बना रहे ह बिल्कुल सेफ्टी का सबसे हाइस प्रायोरिटी यह हम है इसमें हमने रिसेर्च कियाए नौ मिन गयलें इसमें और जो भी साइड एफेक्स छोटेak मोटे होते रहते है वो सब रखसीन के साथ होते है हमें यह हमेशा याद रखना चाहिए कि सब वैक्सीन में थोड़ा फि सब वैक्सिन में हमने देखे कि कुछ लॉंग-term side effects नहीं है अभी हजारों लोको में ये वैक्सिन गया है चार-पांच मेने का follow-up हुआ है और जैसे एक-दो साल टिकिंगे जाएंगे हमें और भी safety का data आए तो आएगा अपने को तो ठीका लग्या ना बस अब अब long-term side effect तो सिर्फ long-term में ही पता चलेंगे अभी आप लोगों ने बोला कि short-term में कुछ नहीं है आगे चलके तीन साल बाद चार साल बाद कुई side effect वा तब तक तो इतने सारे लोगों को लग गया ठीका जेनरली कुछ भी issue होगा तो पहले साथ दिन में vaccine का होता है साथ दिन के बाद कुछ भी होगा और दस दिन पंदरा दिन के बाद ऐसा नहीं हो सकता है और relate कर सकता है vaccine के वज़े से क्योंकि यह जो vaccine है जो आपके body में जाता है वो तो dead virus है ने तो live attinuated virus है non-replicating virus है तो जो replicate नहीं होता है तो फिर long term में भी safety की इतनी इश्यू नहीं है अब सबसे जरूरी सवाल आपको यह vaccine कितने रुपए में मिलने की उमीद है दावा है serum institute भारत सरकार को एक dose 200 रुपए में देगी यानि दो dose की vaccine 400 रुपए में लेकिन यह दाम सिर्फ सरकार की लिए है क्योंकि सरकार तो serum institute से करोणो dose खरीद रही है दावा है कि अगर कोई private company vaccine की dose खरीदती है तो एक हजार रुपए एक dose के देने होंगे यानि किसी private जगह से vaccine लेने का खर्च दो dose के आधार पर 2000 रुपए कम से कम हो सकता है लेकिन आगे सरकार मुफ्त में vaccine देगी या जिस दाम पर खरीदा है उसी परजनता को टीका लगाया जाएगा इसका जवाब मिलना भी बाकी है लेकिन सबसे जरूरी बात ध्यान रखिए पहले मैं कहता था दवाई नहीं तो डीलाई नहीं लेकिन अब मैं फिर से कह रहा हूँ दवाई भी और कड़ाई भी कड़ाई भी बरतनी है और दवाई भी लेनी है दवाई आ गई तो सब छूट मिल गई ये ब्रह्म में मत रहना दुनिया यही कहती है वैज्यानिक यही कहते है और इसलिए अब मंत्र रहेगा हमारा 2021 का दवाई भी और कड़ाई भी कोरोना की वैक्सीन आई है लेकिन कोरोना भी खत्म नहीं हुआ है दवा आपको कोरोना से बचाएगी लेकिन अपना रूप बदलते कोरोना के सामने दवा का टीका और सावधानी का टीका दोनों जरूरी है राहुलकमर आज तक पूरी दुनिया में इतनी बड़े पैमाने पर कहीं पर भी वैक्सीन नहीं लगाई गई है क्योंकि भारत की आबादी बाकी सभी देशों की तुलना में आप देख लीजिए जहां तक चीन का सवाल है वहाँ पर रहस्यमई इतना रहता है सबको जितनी गोपनियता रहती है चीजे की जीजाय नहीं पता चलती हुआ और पहले से वहाक्सीन इस्तमाल कर रहा है इस बात का दावा करता हैं लेकिन भारत में जो वाक्सीनेशन ड्राइप होगी वह पूरी दुनिया केलिए मिसाल हो दू यह तो तय हो गया है कि पहली वाक्सीन कौनसी होने वाली है कौन सी वेक्षीन को इजाजत दी के लेकिन आपको यह समझ ना फी je जरूरी है कि आगे क्या होने वाला है ड्राइरंस कल से पूरे देश में शुरू हो रहे हैं भारत में हर जरूरी तैयारिया चल गई है भारत में बनी वैक्षिन के तेजी से हर जरूरी वर्ग तक पहुंचे इसके लिए कोशिश हैं अंतीम चरणों में हैं दुनिया का सबसे बड़ा टीका करन अभ्यान चलाने के लिए हरत की तैयारिया जोरों पर हैं कोरोना महमारी पर निडायक वार के लिए जिस तैयारी का जिक्र प्रधान मंत्री ने किया यह उसी की तस्वीर हैं जिसमें रत्ती भर भी गुंजाईश न रह जाए इसके लिए मेडिकल स्टाफ एक बार फिर फ्रंट लाइन पर हैं देशवासियों को कोरोना का टीका बिना परेशानी के लग सके यह सुनिश्चित करने के लिए हेल्थ करमचारी फिर से कमर कस चुके हैं लेकिन सवाल यह है कि इस डीप फ्रीजर में रखा जाने वाला कोरोना का टीका कब कैसे और किसे लगेगा वेक्सीन सेंटर जाने पर क्या होगा इससे लेकर न सिर्फ पूरा रोड मैप तयार है बलकि करोडों लोगों को कोरोना के दवा की डोज देने के लिए युदस्तर पर तयारी की जा रही है देश के चार राच्यों पंजाब, अस्रम, गुजरात और आंध्रप्रदेश में ड्राइडन किया जा चुका है इसके अच्छे रिजल्ट सामने आने के बाद अब पूरे देश को इसके लिए तयार किया जा रहा है यह जो एक्सरसाइब है इसका उदेश भी यही है कि हम हमारी हर बारीक से बारीक जो एस्पेक्ट्स है उनको पूरी अच्छी तरीके से उलका अध्यन कर लें जहां जहां हमें vaccinations करने हैं उन vaccination के जो sites हैं vaccination की जो teams हैं उन sites के ओपर जो minute से minute बातों को ख्यार करना है ये तयारी इसलिए ज़रूरी है क्योंकि 40 करोड लोग vaccine की प्राथमिक्ता लिस्ट में शामिल हैं सबसे पहले एक करोड सरकारी और प्राइवेट हेल्थ वरकर्स को कोरोना की दवा पिलाई जाएगी दूसरे नमबर पर पुलिस, होम गाड और फ्रंट लाइन वरकरों का नमबर है जिनकी संखिया दो करोड है इसके बाद बारी 50 साल से ज्यादा उम्र दराज लोगों की है इस तरह ये दुनिया का सबसे बड़ा टीका करन अभियान होगा ड्राइरन में राजिर जिन भी दो शेहरों को चुनेंगे वहाँ पर वैक्सीन को शेहर तक पहुँचाने से लेकर अस्पताल तक लाने, लोगों को बुलाने डोस देने की पूरी प्रक्रिया का इस तरह से पालन किया जाएगा मानों, असल में वैक्सीनेशन हो रहा हो ड्राइरन की एक और बड़ी वज़ा कोरोना वैक्सीन को लेकर बने कोविन मोबाइल एप का टेस्ट करना भी है ड्राइरन में जिन लोगों को वैक्सीन लगाई जाएगी उन्हें समस भेजा जाएगा यसे दिखाने पर ही स्वास्यकरमी वैक्सीनेशन पर काम करेंगे हर वैक्सीनेशन सेंटर में तीन कमरे होंगे जिनमें आने और जाने का रास्ता अलग होगा सबसे पहले आपको वैक्सीन आफिसर मिलेगा जो आपके मोबाइल पर आए मेसेज को देखेगा इसके बाद आपके पहचान पत्र की जाँच की जाएगी तब यह तैंकिया जाएगा कि टीका सही व्यक्ति को लगे मतलब इस पूरी प्रक्रिया में अलग-अलग लोग शामिल होंगे जिनके ताल मेल पर ही टीका करन के कामया भी निरभर है गांधी नगर में इस लक्ष को हासिल करने के लिए कैसी तैयारी है इसकी परताल हमारी समवादाता गोपी घांगर ने की यह वैक्सिनेशन ड्रूम बनाया गया है और यहां पे सारे लोग आएंगे जिनको वैक्सिन देना है जो हेल्थ वर्कर यहां पे रहेंगे उन हेल्थ वर्कर को यहां पे आप देख सकते हैं कि जो वैक्सिन है वैक्सिन के लिए यह पूरा ड्राइरन है तो पूरी तयारी यहां पे की गई है और उनको किस तरीके से हाथों में सैनिटाइज लगाना वैक्सिन के लिए इंजेक्शन तयार करना साथ ही उनका जो पूरा डेटा है उस डेटा को इसमें फील किया जा रहा है मैं यह बता है इ करना होता है और जब वैक्सिन देते हैं तो इसके अंदर ये यर्ष करके आगे जाने के होता है मैं मैं रिसीद उनको दी जाती है इसमें क्या क्या जानकरी रएती है ये बात अमेरीका के उदारन से सम्झी जा सकती है जहां पर टीका करण का काम किसी बुरे सपने की तरह सावित हुआ अमेरिकी सरकार ने अमेरिकी जनरल गुस्ताव पर्ण के कंधों पर इसकी जिम्मदारी सोपी थी लेकिन विशेशक्यों का कहना है कि इस फैसले से अमेरिका के वैक्सिनेशन का काम अफगानिस्तान में सैन्य आउपरेशन से ज्यादा खातक साबित हुआ दावा है कि अमेरिकी प्रशासन को पता ही नहीं है कि वैक्सीन किसे पहले दी जानी है नौबत यह आ गई कि अमेरिकी जनरल गुस्ताव पॉन को बखाइदा कोरोना वैक्सीन कारिकरम में गर्बड़ी के लिए माफी मागनी पड़ी सोचिए अमेरिका में क्या हालत होगी जहांपर पूरो राश्यपतियों की मोहिम से प्रभावित होकर लोग वैक्सीन लगवाने अस्पताल पहुच रहे हैं लेकिन उन्हें भटकना पड़ रहा है दावा है कि अमेरिका में जरूरत मंदों को वैक्सीन पहुच ही नहीं पा रहे हैं भारत में ऐसा ना हो इसके लिए ही ड्राइ रन किया जा रहा है ताकि जब टीका करण का काम शुरू हो तो हेल्थ वर्कर्स ना सिर्फ पहले से तयार हो बलकि अपनी कमियों पर भी काम कर चुके हो अच्छी बात ये है कि भारत को टीका करण के मामले में काफी अनुभव है जो इस बार बहुत काम आने वाला है इतने लोगों को दो-दो-डोस देना और वो भी हिंदुस्तान जैसे देश में सुदूर एरियास तक पहले हुए लोगों को देना ये अपने आप में एक बहुत ही विशाल प्रोग्राम है लेकिन खुशी की बात ये है कि हमारा देश इस तरह के विशाल वैक्सिनेशन प्रोग्राम को चलाने का एक्सपिरियंस रखता है और करोनों डोजेजेज वैक्सिन्स की हमारे यहां प्रेगनेंट मदर्स को और बच्चों को प्रतिवर्श लगती हैं और भारत सरकार ने कई महीनों से ऐसा नहीं है कि यह आज हुआ है आज सो एप्रूबल हुआ है लेकिन इसकी तयारी भारत सरकार ने, राज सरकारों ने कई महीने पहले से शुरू कर दी थी वैक्सिनेशन की इस पूरी प्रक्रिया में डिजिटल प्रेटफॉर्म कोविन भी अपनी एहम भूमिका निभाएगा जिसकी मदद से वैक्सिन लगने वालों की सभी जानकारियां रियल टाइम में अपडेट की जाएंगी गांदी नगर से गोफी घांगर, दिली से मिलन शर्मा, एश्वर्या पालिवाल और पंकट जैन के साथ आज तक ब्यूरो तो वैक्सिन लगेगी हमने आपको बता दिया वैक्सिन कैसे लगेगी, क्या तैयारियां उसकी हो रही है ये भी आपको बता दिया लेकिन एक और तैयारी है जो बहुत ज्यादा जरूरी है वो ये कि भ्रम और अफवाहूं से बचना है देश में वाक्सीन को इजाज़त मिल गई है अमर्जेंसी इस्तेमाल के लिए और उससे जुड़ी हुई तमाम जानकारियां हम आपको दे रहे हैं लेकिन इन सारी चीजों के बीच ये जान लेना भी जरूरी होता है कि किन चीजों से आपको बच कर रहना है क्योंकि जानकारी बहुत ज्यादा जरूरी है कोरोना की संक्रमन की शुरुआत से हमने ये देखा है और अब तो जो जानकारी है उस पर अफ़वाह कई दफा भारी पड़ जाते हैं जो धार्मिक संक्रन होते हैं जो स्वयंभू धार्मिक गुरू खुद को कहलाना पसंद करते हैं वो इसके बारे में गलत जानकारियां कई बार देते हैं कई दफार राजनीती भी इस पर खूब हो जाती है लेकिन इन सारी चीजों के बीच हम सब को ये समझना है कि अगर दुनिया भर के वैग्यानिकों ने मिलकर रिकॉर्ड टाइम में एक वाक्सीन को तयार किया है तो वो वाक्सीन उनके अथक परिश्रम का नतीजा है और पूरे मानवता को बचाने के लिए उसका निर्मार किया गया है इसलिए उन अवाहू से बचना है उस भरम से बचना है और तयार रहना है उस वैक्सीनेशन ड्राइव के लिए जो सबका सबसे बड़ा हथियार होगा कोरोना नाम की इस महामारी के सामने पाकिस्तान में पोलियो के टीके को लेकर भ्रम और अफवाह की शिकार होती ऐसी ही जनता ने बीमारी को और पनपने दिया तो क्या भारत में भी जब कोरोना की पहली वैक्सीन को मनजूरी मिल गई तो कुछ अफवाहबाजों और धर्म के नाम पर भ्रम फैलाने वाले वाइरस रूपी इंसानों के कारण परेशानिया हो सकती है जो सुवर के किसी भी अज़जा से बनाई गई हो वो इसलाम में ऐसी चीजों का इस्तेमाल करना हराम है वैक्सीन बनाया है उसको हर्किस ना मगाए ये शुद रूप से लोगों की सिहत और सलामती के लिए है वैक्सीन और जो लोग भी तुछ परचार कर रहे हैं दुनिया की बेतरी के दिश्मा है जाहे उसका खून हो उसकी चर्बी हो उसकी हट्टी हो जा उसका गोश्ट हो अगर उसमें शामिल है तो सुवर मुसल्मानों के नस्दिक हराम है हराम हराम है लहाजा किसी भी दवा या वैक्सीन या किसी भी चीज में खंजीर का कोई भी जुस्ट इस्तिवाल किया जाए वो बिल्किल लापाप और हराम है अर्याना के मंत्री विजसाब चोहरत पाने के लिए उन्होंने अपना वैक्सीन लिया और उनको कोविड हो गया अब एक्स्प्रेन किये कर रहे हैं कि निसाओं सेकंड डोस के बाद इतने जुनों बाद हिंदुस्तान में किस्वी सदी के कीश्वे साल की सुभा कोरोना से बचाने वाले भारत के पहले टीके की किरने फैलने की खबर आने के साथ हुई तो अब जरूरी हो गया है कि अफ़ा की मिलावा टीके में करने वालों से सावधान किया जाए किसी को बुरा दिखाने के लिए सामान्य मानिवी का कितना नुक्षान हो रहा है इसकी परवा किये बिना न जाने अंगिनत काल्पनिक जूप फैलाए जाएंगे कुछ मात्रा में तो सुरू भी हो चुके हैं और भोले भाले गरीब लोग या कुछ बदिरादे से काम करने वाले लोग बढ़े कन्विक्शन के साथ इसको फैलाते हैं मेरा देश वासियों से आगर होगा कि कोरोना के खिलाब एक अंजान दुश्मन के खिलाब लड़ाई है अफ़ाओं के बाजार गर्म न होने दे हम भी सोशेल मेडिया में कुछ भी देखा बिना फॉर्वर्ड न करे प्रधान मंत्री तक को ये बात इसलिए कहनी पड़ी क् कि भारत में वैक्सिनेशन शुरू होने से पहले अफवाहों का सर्कुलेशन तेजी से हुआ ताजा मामला भारतिये सूफी मुसल्मानों की संस्था रजा अकादमी से जुड़ा है जिसमें विश्व स्वास्ति संगठन को चिठ्थी लिखकर वैक्सीन के निर्मान में पूरा विवाद शुरू हुआ था इंडोनेशिया से फिर वैक्सीन को लेकर धार्मिक प्रतिबंधों की बयानबाजी यूएई आई अमेरिका में भी कुछ संगठनों ने सवाल उठाए इसके बाद भारत में कई धर्मगुरू टीका पर धर्म की पाबंधियों की टीका टिपड़ी करने लगे कुरान में हुकुम है रसूल इल्लाव सल्लम का हदीस में हुकुम है जो एक सुबर और उसकी कोई भी पार्टिकल कोई भी अलिमेंट और इंग्रीडियन एक मुसल्मान के लिए उसका यूज उप्योग उसका हराम और अवैद है मुसल्मान उसको नहीं ंए उसका इस्तेमाल नहीं हो सकता है इसकी जन बचाना जाए ताक्य मरने वाले आदमी की जान बच सके उस वक्त तो ये इन्जेक्चन उसके जाए होगा लेकिन एक तंदुरुस तवाना आज में उसको लगाए उसके लिए जाहिज नहीं होगा अगर सूर की चर्वी वाली कोई शैबी मुसल्मान अगर इस्तेमाल करता है तो वह उसके लिए हराम है तो इस बात की वजाहत जरूरी है अगर कोरोना वैक्सीन में सूर की चर्वी है तो वह मुसल्मानों के लिए उनकी इमान से टक्राओ होगा दरसल सूर की मीट से बने जेलेटिन का इस्तेमाल स्टोरेज और ट्रांसपोर्ट के दौरान सुरक्षित रखने के लिए होता रहा है इसी आधार पर पहले भी कई मुसलिम संगठन वैक्सीन का विरोध करते रहे इस पार इंडोनेशिया की मुसलिम धर्म गुरू चीन से जब वैक्सीन लेने पहुँचे तो एक बार फिर ऐसी वैक्सीन लेने से इंकार किया जिसमें जिलेटिन का इस्तेमाल हुआ हो बस इसी के बाद कववा कान ले गया वाली कहावत के आधार पर बिना सच जाने देश के कई धार्मिक संगठन भारत में भी वैक्सीन के उपर धर्म का इंजिक्शन लगाने लगी एक विशेश धर्म के भीतरी सबसे ज्यादा इसका विरोध दिख रहा है इसका कानल क्या जानकार कहते हैं वजह है साक्षरता कम होना गरीबी ज्यादा होना और सोशल मीडिया का सबसे ज्यादा प्रभाव 2011 की जंगरना की मताबिक देश में मुस्लिम आबादी 17 करोण 22 लाग है एक चौथा यानि सबाद 4 करोण लोग गरीबी रेखा से नीचे हैं रिसर्च बताती है कि आधी मुस्लिम महिलाएं साक्षरत तक नहीं है इसलिए अगर इस तरेटे का डिसकेशन होगा इस तरेटे की अफवाहें पहलाई जाएंगी और एक वैक्सीन के आने से पहले ही उस पर इस तरेटे की गुफ्तबू शुरू हो जाएगी तो मुझे लगता है कि फिर आवाम में बहुत हद तक कन्फूजन पैदा होगी और अगर इस तरेटे की कन्फूजन पैदा होती है तो जिस तरेटे से आपने देखा कि पोलियों की सिलसले में हमारा इंदोस्तान दसों साल पीछे चला गया और पिर कई लोग उससे अपाहिट भी हुए और इस तरेटे की कन्फूजन ने पोलियों जिसी बीमारी को बढ़ने में बहुत मदद की तो मेरा ये मालना है कि शरीयत में बहुत से मामलात में आसानिया पैदा की है तो शरीयत के जो आसानी वाले मामलात उनको देखते हुए इस पर बहुत सब्सक्राइब करने की ज़रूरत नहीं है बावजूद इसके जब देश में वैक्सीन के ड्राइरन तक की शुरुवात होने जा रही है तो किन्तु परन्तु लगाकर ब्रहम फैलाने में कुछ लोग जुटे है अगर ये नाजाइद और हराम चीज़ है और ये पक्की बात है तो मैं तो ये ही कोँगा कि नाजाइद चीज़ का इस्तेमाल नहीं होना चाहिए चुके और भी पेथिया और भी इलाज मुझे ऐसे ही ब्रहमों और अफ़ाहों की कारण कोरोना की जाच के दौरान देश ने देखा था कैसे कुछ गलियों में संक्रमन की जाच करने गई मेडिकल टीम पर पत्थर फेक कर हमला तक किया गया जब ठीका आने की घवार आ गए तो सरकार ने भी जनता को अफ़ाहों की वैक्सीन से दूर रहने की नसीहत दी है यह सब इमेजनरी सिच्वेशन्स, इमेजनरी बातें, इमेजनरी पैनेक इन सब के अंदर आप अपने आपको मत उलजाएगे वैक्सीनेशन की इस पूरी प्रक्रिया में निश्चित तोर पर स्वास्त कर्मियों को इस बात की भी ट्रेनिंग दी गई होगी जहां वो जनता को वैक्सीन पर जूट की सिरिंज से बचा कर टीका लगा पाएंगे, आज तक ब्यूरो दुनिया के कई देश इस समय वैक्सीनेशन को अंजाम दे रहे हैं, लाखों लोगों को अभी तक पूरी दुनिया में वैक्सीन लग चुकी है लेकिन भारत की जो वैक्सीनेशन राइब है, वो बाकी देशों से ज्यादा चुनोती पूर्ण है और काफी अत्तक अलग है और बहुत सारे संदेश है इसमें छुपए हुए, बहुत सारे सीख है जो कई देश हमसे ले सकते हैं लेकिन भारत से अगर हम तुलना करें तो तस्वीर हमारे सामने होती है यह तुलना आपको देखना जरूरी है पहले मैं कहता था दवाई नहीं तो डिलाई नहीं लेकिन अब मैं फिर से कह रहा हूं दवाई भी और कड़ाई भी कड़ाई भी भरतनी है और दवाई भी लेनी है दवाई आ गई तो सब छूट मल गई यह ब्रह्म मत रहना दुनिया यही कहती है वैज्यानिक यही कहते हैं और इसलिए अब मंत्र रहेगा हमारा का दवाई भी और कड़ाई भी साल 2021 आने से चंग घंटे पहले कोवी शील्ड को एक्सफर्ट की मंजूरी की सिफारिश से एक दिन पहले प्रधान मंत्री नहीं बात कि लिए पहले मैं कहता था दवाई नहीं तो डिलाई नहीं लेकिन अब मैं फिर से कह रहा हूं दवाई भी और कड़ाई भी कड़ाई भी भरतनी है और दवाई भी लेनी है दवाई आ गई तो सब छूट मल गई यह ब्रह्म में मत रहना दुनिया यही कहती है वैज्यानिक यही कहते है और इसलिए अब मंत्र रहेगा हमारा 2020 का दवाई भी और कड़ाई भी अब सवाल यह है कि जब भारत में कोरोना की पहली वैक्सीन के इमर्जेंसी अप्रूबल की उल्टी गिंती शुरू हो चुकी है तब प्रधान मंत्री ने साल 2021 के लिए नया मंत्र क्यों दिया दवाई आ गई तो सब छूट मल गई यह ब्र हमारा 2020 का दवाई भी और कड़ाई भी जानकारों का मानना है कि एक्सपर्ट पैनल की सिफारिश के बार कोवी शील्ड के जल्द इस्तिमाल करास्ता खुल सकता है इस से पहले अमेरिका में फाइजर और मोडरना की वैक्सीन लगाई जा रही है रिटेन ने फाइजर और एस इस वैक्सिनेशन कर रहा है और कनाडन फाइजर और बायो एंटेक की वैक्सीन को हरी जंटी दिखाई है यानि दुनिया नए साल में कोरोना संक्रमन के हल्क की तरफ जा रही है फिर क्यों फिर्धानमंत्री लोगों को कोरोना के खत्रे न भूले की चितावनी दे रहे बात न भूले की कोरोना संक्रमन घड़ जरूर रहा है लेकिन यह ऐसा वाइरस है जो तेजी से फिर चपेट में ले लेता है इसलिए दोगज की दूरी मास्क और सैनिटेशन के मामले में धील बिलकुल नहीं देनी है नया साल हम सभी के लिए बहुत खुशियां ले करके आये आपके लिए और देश के लिए नया साल मंगल हो प्रिदानमंत्री का इशारा ब्रेटेन में आए कोरोना के नए स्टेन की तरफ है जिसे ब्रेटेन तेजी से कोरोना फैलने का जिमेदा माना जा रहा है नौबत यह कि भारत समय दुनिया भर के देशों ने ब्रेटेन से आने वाली उड़ानों पर रोग लगा दी है और वहां की सरकार को सक्त लौकडाउन लगाना पड़ा है ये ब्रेटेन का मैंचेस्टर जहां पर नए साल पसड़के सूनी है मारकेट, बैंक और मौर सब कुछ बंद ये उस देश का हाल है जहां पर कोरोना वारिस की सबसे पहले दवा पे लाई गई जिसे देखका सारी दुनिया ने रहात की सांस ली थी लेकिन ठीका करण को देखका कोरोना को हलके में लेनी के आदर शायद ब्रेटेन के लोगों को भारी पड़ गई तीस दिसंबर को ब्रेटेन 55,892 कोरोना के नए केसा है वहीं 964 लोगों की मौत भो गई ब्रेटेन की तर अमेरिका में कोरोना बेकाबू हो गया है पाल्टी मोर के एक यूनिवरसिटी गुरुवार को अमेरिका 3927 लोगों की मौत का दावा किया जो एक रिकॉर्ड थे अमेरिका और ब्रेटेन इस बाद की तरफ इशारा कर रहे हैं कि कोरोना को हलके में लेनी की भूर नहीं करें क्योंकि दुनिया की महाशक्तियां एक साथ अपनी जनता को कोरोना का टीका नहीं लगा सकते ऐसे में कोरोना की दवा आने के बाद बचाव में ही भलाई है शायद इसी तरह प्रदान्मिंती ने भी इशारा किया आज तक प्यूरू और सब बचन जाए इस कोरोना नाम की बीमारी से इसलिए हम आपको जागरुक करते रहेंगे, आप जागरुक रहें क्यूंकि अभी कोरोना से लड़ाई में वाक्सीन के साथ साथ ये भी बहुत ज्यादा जरूरी है अभी के लिए इतना ही देश और दुनिया के बाकी खबरों के लिए आप देखते रहें आज तक नमस्कार मैं हूँ अंजना ओमकश्यप हमें उमीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा लेटेस्ट खबरों के लिए यूँ ही देखते रहें आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले